हेलो फैन वेलकम बैक और आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे कार के बार में बताने वाला हूँ जो सड़क पे चलने के साथ ही हवा में भी उड़ सकती है तो आई स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को दुनिया की पहली फ्लाई एंड ड्राइब कार को मियामी 2020 एंड बिय की छमता और मजबूती को परेकने के लिए इसे कम से कम 150 गंटे उड़ाया गया है साथी से कई सक्स टेस से गुजारा गया है इस कार में दो मोड्स ड्राइब मोड और फ्लाइट मोड दिया गया है साथी इसमें दो इंजन भी दिया गया है ये कार ड्राइब मोड में 100 HP का और फ्लाइट मोड में 200 HP का पावर जनेर करता है पालवी कार हवा में 180 km प्रतिघंटा और सड़क पर 160 km प्रतिघंटा की मैक्सिमम स्पीड से दोड़ सकता है ये कार 0-100 kmps तकी रफ्तार फकडने में 9 सेकेंड का वक्त लेता है ये कार सिर्फ 10 मिनट में 3 विल कार से जायरो क्राफ्टर में बदल जाती है फ्यूल के रूप में इसमें गैसुलीन का इस्तमाल किया गया है इसमें 27 गैलन का गैस टैंक दिया गया है जिससे कि ये 500 km तक उड़ान भर सकता है और सड़क पर ये 1315 km तक चल सकता है कारबन फाइवर, टाइटेनियम और अलुमिनियम से बनी इसकार का टोटल वेट 664 kg है इसकार को उड़ान भरने के लिए 180 मीटर का रणवे और उतरने के लिए 30 मीटर का रणवे चाहिए होता है इसमें एक हैंडल बार दिया गया है, जिसकी मदद से इसे दोनों जगह सड़क और हवा में कंट्रोल किया जा सकता है अब बात आती है इसके प्राइस की, तो कमपनी ने इसका प्राइस लगबख 4.30 करोड रुपीज तक रखी है अभी तक इस कार की 70 booking हो चुकी है, और इस कार की पहली delivery 2021 में की जाएगी कमपनी ने इसके लिए एक सर्थ भी रखा है, जिसके तहत कस्टमर के पास driving license के साथ, पाइलट license भी होना चाहिए कमपनी इसके सस्ते वर्जन पालवी लिवर्टी स्पोर्ट भी तैयार कर रही है, और इसकी प्राइस 2.40 करोड रुपीज तक होगी हमें से सब कोई ऐसा चाहिएगा ऐसी कार में सफर करना, लेकिन इसकी प्राइस काफी ज़्यादा है, लेकिन ये कार मुझे तो देखने में काफी अच्छी लगी और काफी इंट्रेस्टिंग कार भी है, आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करकी जरूर बताइएगा इस वीडियो में फिलाल इतना ही उम्मिद करता हूँ, वीडियो आप अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक सेर जरू कर दें, और अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लिस सब्सक्राइब जरू कर लिजएगा, थैंक्यू फैंस, थैंक्स वर वाचिंग